हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आशीष गौतम के साथ Adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे सेकंड क्लास अपनी IBPS PO mains 2022 की current affairs, financial awareness, static GK 20 days 20 class में क्लास टू हम लोग आज हम लोगों की सेकंड क्लास है, it is second class. Okay, आज सेकंड क्लास हम लोग कवर करने जा रहे हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि प्लीज वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। दोस्तों लेट होने का सेशन सिर्फ इतना है, जस्ट अभी मैंने एक और अक्टूबर की क्लास की रिकॉर्डिंग करके भेजी है, लगभग दो घंटे की रिकॉर्डिंग और है, वो उसको मेल ही किया था, तो मैं उसी रिकॉर्डिंग में लगा हुआ था, तो मैं नहीं चाह रहा था कि वो रिकॉर्डिंग में दो पार्ट में ब्रेक करूँ फिर उसको मर्ज कराऊँ, तो उसमें टाइम और लग जाता। तो वो दो घंटे नॉन स्टॉप मेरी रिकॉर्डिंग रही थी, ओके, दो घंटे की, जिसमें मैंने लगभग 113 से 114 एमसीक्यू डिस्कस किए हैं, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी है, 36 नेशनल गेम्स भी हैं, उसमें काफ़ी कुछ डिटेल में मैंने उसमें एक्सप्लेन किया। हर एक न्यूज़ के स्टैटिक फैक्ट भी है, हर एक news related current affairs fact भी है, हर एक न्यूज़ रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी है, तो काफ़ी कुछ मेरे दोस्त मैंने उसमें रिकॉर्डिंग अभी भेजी है। ओके, तो अक्टूबर की मेरी तरफ से दो क्लासेस कंप्लीट जा चुकी हैं, प्रोसेस में अब लग जाएंगी, वो आपको इस वीकेंड तक मिल जाएंगी। एक और रिकॉर्डिंग है टिल इवनिंग तक मेरे दोस्त कर लूंगा, तो कल सैटरडे चार, तो हम लोगों का अक्टूबर कल तक कंप्लीट हो जाएगा। ओके, संडे मंडे में आपको मेरे भाई सारी क्लासेस मिल जाएंगी। वैसे तो कल तक ही आपको दो क्लासेस मिल जाएंगी, बट संडे मंडे में हो सकता है आज एक मिल जाएगी, कल एक मिल जाएगी, तो स्टिल संडे आते आते मेरे दोस्त आपको अक्टूबर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ओके, आप लोगों के लिए गुड न्यूज एक और है यहाँ पर कि हम लोगों ने आप लोगों के लिए IBPS PO का अपना कैप्सूल बैच लॉन्च कर दिया है। देखो स्ट्रेटजी कुछ इस तरीके से रखनी है, टॉपिक पे आऊंगा मैं कि 2022 में अगर आपको IBPS PO mains crack करना है तो मेरी तरफ से अब इन 20-22 दिनों का क्या प्लान होना चाहिए। सबसे पहला तो आप लोगों को हर एक महीना कंप्लीट करके चलना पड़ेगा। तो जो बिल्कुल शून्य पे बैठे हैं, जो पहले से मेरे से पढ़ रहे हैं, उनको शायद मुझे बताने की जरूरत नहीं, उनको पता है कि अब एमसीक्यू से रिवीजन करना है, कैप्सूल बैच से रिवीजन करना है। बट जो शून्य पे बैठे हैं, don't do too much experiment. Okay, अब आपको बस क्या करना है, एक एक महीना पिक कर लो। जुलाई महीने से हम लोग कवर कर रहे हैं, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर। ओके, इन महीनों को पहले हम लोग प्रायोरिटी पे कवर कर रहे हैं। आपको भी करना क्या है, हर एक महीने की मेरे दोस्त चार चार क्लासेस मेरी अवेलेबल है, हर एक महीने की। इधर एक अवेलेबल है, इधर अभी आप लोगों के लिए पैकेज में जीरो अवेलेबल है, मेरी तरफ से दो रिकॉर्डिंग जा चुकी हैं। तो सितंबर अक्टूबर आपका <clears throat> cover कर दूंगा मैं। अभी स्टिल संडे तक आपका अक्टूबर आपको मिल जाएंगी क्लासेस, रिकॉर्डिंग तो सितंबर की भी डन करूंगा, लेकिन अक्टूबर तक आपको मिल जाए। कहने का मतलब क्या है वो समझो, ठीक है, क्या होगा क्या नहीं होगा उस बाद में जा रहे हैं। आपको पहले जुलाई की चार क्लासेस कंप्लीट कर लो। ये क्लासेस कहाँ से मिलेंगी आपको, वॉरियर प्रो बैच में आपको जाना है। वॉरियर प्रो बैच में आप जब जाएंगे तो उसमें ऑप्शन आते हैं आपको माई कंटेंट में जाकर लाइव क्लास का या फिर वीडियो कोर्स का। आपको वीडियो कोर्स पे जाना है। ओके, लाइव क्लास या वीडियो कोर्स। वीडियो कोर्स में जाएंगे, जुलाई के फोल्डर में आपको चार क्लासेस मिलेंगी। हर एक क्लास में सौ से ज्यादा सवाल है, कुल मिलाकर चार सौ एमसीक्यू हो गए। इसी तरीके से अगस्त में मिलेंगे, इसी तरीके से आपको सितंबर, इसी तरीके से अक्टूबर। जुलाई से कंप्लीट करना शुरू कर दो, टिल नवंबर तक हम लोग अपने यहाँ से कवर करके जा रहे हैं।
चौदह तारीख से मैं आपका IBPS PO mains का कैप्सूल क्लास लॉन्च करूंगा, कैप्सूल क्लासेस शुरू कर दूंगा IBPS PO mains की। आज हम लोग चार तारीख पे बैठे हैं, तो चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह तेरह, मतलब हमारे पास दस दिन है। दस दिन में हम लोग अपना पूरा का पूरा कोर्स एमसीक्यू से पहले कवर कर लें। उसका फायदा क्या होगा, जब मैं आपके साथ कैप्सूल करा रहा हूँ ना मेरे तो सत्तर पिचहत्तर पेज की पीडीएफ, उससे पूरा जब रिवीजन हो रहा होगा तो आपको मैक्सिमम चीजें ऐसी लगेंगी ये हमें सब कुछ आता है। इन दस दिन में हमारा टारगेट ये है कि जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम है उनको कंप्लीट करेंगे। ओके, ये जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक के हम लोग Current Affairs कवर करेंगे। मतलब चौदह नवंबर तक के हम लोग Current Affairs पूरे कवर करेंगे जब चौदह तक हम लोग जा रहे हैं। मतलब कहने का ये है कि इस वीक की नवंबर की भी दो क्लासेस आपको मिल जाएंगी। तो कहने का मेरा अल्टीमेट पर्पज ये है कि जुलाई से लेकर चौदह नवंबर जब हम लोग अपना कैप्सूल बैच लॉन्च करें, हमारा चौदह नवंबर तक का Current Affairs कंप्लीट होना चाहिए, इंक्लूडिंग सितंबर, इंक्लूडिंग अक्टूबर। क्योंकि जब हम लोग ये कंप्लीट कर लेंगे एमसीक्यू से, लगभग हम लोग हर एक महीने के मिलाकर 400-400 सवाल लगा चुके होंगे मेरे दोस्त, और करीब 2000 के आसपास सवाल लगा चुके होंगे। तो जब हम लोग कैप्सूल से रिवीजन कर रहे होंगे तो आपको ये रियलाइज हो रहा होगा यार हमें सब कुछ आता है। ये मेरी स्ट्रेटजी है, इस थॉट पे आपको भी इंप्लीमेंट करना है। वॉरियर प्रो में ज्वाइन करो, वॉरियर प्रो ज्वाइन करने के बाद वीकली एमसीक्यू कंप्लीट करो। वीकली एमसीक्यू जैसे ही कंप्लीट कर लेते हो सारे के सारे, चौदह तारीख से इसी वॉरियर प्रो में आपको मेरे दोस्त कैप्सूल क्लासेस और मिलेंगे। और ये कैप्सूल क्लासेस आप कैप्सूल बैच अलग से भी ले सकते हैं, अलग से भी ले सकते हैं मेरे दोस्त। अलग से लेने के लिए कोड वाई वन सिक्स एट है, जिनको सिर्फ कैप्सूल बैच ही लेना है। But my suggestion is always for you कि आप बेस्ट ही करो, आप वॉरियर प्रो बैच लो। जैसे मैंने आप लोगों के लिए आरआरबी पीओ क्लर्क के लिए कैप्सूल कवर किया, ऐसी IBPS PO के लिए कवर करूंगा, एसबीआई क्लर्क के लिए कवर करूंगा, एसबीआई पीओ के लिए कवर करूंगा। आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है, वॉरियर प्रो लेना है, इसमें आपको financial awareness, current affair, static GK सारी क्लासेस मिलती रहेंगी। कोड आपको लगाना है इसमें Y one six eight, seventy eight percent discount आपको इस पर मिलेगा, वन फोर नाइन सिक्स, और बारह महीने इसमें आपकी वैलिडिटी रहने वाली। ठीक है भाई, शुरू करते हैं सेशन को। अब आवाज बैठ गई है भाई, शुरू सुबह से back to back back to back session ही चल रहा है, दो घंटे की वो रिकॉर्डिंग, फिर सुबह का Current Affairs, एंड अब मेरे दोस्त चलो कोई नहीं मेरे दोस्त, कुछ दिन की बात है, मेहनत करेंगे बढ़िया तरीके से। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, स्टार्ट करते हैं। फिर सिक्सटी एट्थ, मैं आपको दो टॉपिक आज कवर कराने जा रहा हूं आप लोगों के। सबसे पहले हम लोग सिक्सटी एट्थ नेशनल गेम्स कवर करने जा रहे हैं। इसमें मध्य प्रदेश जो रहा था आपका मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट रहा था, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनना चाहिए। ओके, जो सिक्सटी एट्थ नेशनल फिल्म अवार्ड रहे हैं उसमें मध्य प्रदेश जो था आपका मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट रहा था। ठीक है, मध्य प्रदेश सर्वाधिक फिल्म अनुकूल राज्य का पुरस्कार किसके द्वारा जीता गया था? मध्य प्रदेश के द्वारा। सिक्सटी एट्थ जो नेशनल फिल्म अवार्ड रहे थे नई दिल्ली से अनाउंस किए गए थे। कहां से? नई दिल्ली से। इनको उन्नीस सौ चौवन में स्टैब्लिश किया गया था, नाइनटीन फिफ्टी फोर में प्रेस्टिजियस अवार्ड है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल है। ओके।
जो फेस्टिवल है मेरे दोस्त उसके द्वारा इसके एडमिनिस्ट्रेशन का काम किया जाता है। Because of Covid COVID nineteen related delay, इस साल की जो सेरेमनी है मेरे दोस्त उसमें 2020 से लोगों को सम्मानित किया गया है। क्लियरली लिखा है because of COVID nineteen, because of COVID nineteen related delay this year ceremony honoured film from 2020। Okay, 10 member की जूरी है, इसको लीड किया था विपुल शाह ने, जिसने कि इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर अनुराग ठाकुर को अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी 68th नेशनल फिल्म अवार्ड्स को लेकर के किसको कौन कौन सा अवार्ड दिया जाना है। विपुल शाह ने इस कमेटी को लीड किया था। कमेटी पूछ लेता है कमेटी कौन सी है, कब स्टैब्लिश हुआ, इसके एडमिनिस्ट्रेशन का काम कौन कर रहा है, कौन सा एडिशन है, ओके, कहां पर सेरेमनी रही, या इवन मेरे दोस्त मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट कौन सा है, तो मध्य प्रदेश यहाँ पर मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं मेरे भाई। Madhya Pradesh was most film friendly state, जबकि जो उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश है ये स्पेशल मेंशन, बस इतना याद रखना, स्पेशल मेंशन में कौन सा विशेष उल्लेख किन राज्यों का किया गया, तो उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश का, जबकि मध्य प्रदेश वो सर्वाधिक फिल्म अनुकूल राज्य का पुरस्कार इसके द्वारा जीता गया था। लॉन्गेस्ट किस बाई किशवर देसाई, ये बुक है मेरे भाई, ओके, सीन की बात नहीं हो रही, बुक की बात हो रही है। लॉन्गेस्ट किस बाई किशवर देसाई, ये win best book on cinema, best book on cinema award किसके द्वारा जीता गया, तो लॉन्गेस्ट किस जो एक किताब है बाय दी किशवर देसाई, इसके द्वारा best book on cinema award जीता गया था फॉर द ईयर। जबकि मलयालम बुक, एक मलयालम बुक इसका नाम है एमटी अनुभव नगलुड, ओके, एमटी अनुभव नगलुड पुस्तकम, इस किताब की बात करें स्पेशल मेंशन किस किस को दिया गया है, तो एमटी अनुभव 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 नगलुड पुस्तकम एक ये किताब रही मलयालम बुक, जबकि एक उड़िया किताब का नाम है Kali pine, okay, Kali pine Kalira cinema, okay, Kali pine Kalira cinema, इसको भी स्पेशल मेंशन दिया गया था। क्लियर है भाइयों, डन, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बेस्ट फीचर फिल्म अवार्ड जो था वो तमिल मूवी सुररई पोटरू ने जीता था। बड़ी बढ़िया मूवी है मेरे दोस्त सुररई पोटरू, ओके, इसको डायरेक्ट किया था सुधा कोंगरा ने, ठीक है, सुधा कोंगरा के द्वारा इसको डायरेक्ट किया गया था। तो ये जो बेस्ट फीचर फिल्म अवार्ड है ये किसने जीता, तमिल मूवी सुररई पोटरू ने, सुररई पोटरू, और इसको डायरेक्ट किया था सुधा कांगरा ने। ये डायरेक्टर पूछ लिए जाते हैं। तानाजी द अनसंग वॉरियर, इसको बेस्ट पॉपुलर फिल्म अवार्ड दिया गया था फॉर प्रोवाइडिंग होलसम एंटरटेनमेंट। तो बेस्ट पॉपुलर फिल्म ये किसको गया था award, Tanaji the unsung warrior को, तानाजी द अनसंग वॉरियर को, ओके, क्लियर है मेरे दोस्त, done. Best feature film award Tamil movie Soorarai Pottru को गया था। बेस्ट एक्टर अवार्ड फॉर 2020 ये किसको दिया गया मेरे भाई, सूर्या को, सूर्या को दिया गया था सुररई पोटरू के लिए, सुररई पोटरू के लिए। जबकि जो अजय देवगन है इनको हिंदी मूवी तानाजी अनसंग वॉरियर के लिए दिया गया। तो बेस्ट एक्टर अवार्ड जो दिया गया था संयुक्त तौर पे दिया गया था, ठीक है, बेस्ट एक्टर अवार्ड जो दिया गया था मेरे दोस्त ये संयुक्त तौर पर दिया गया था। और ये किनको दिया गया था best actor award, Soorarai Pottru के लिए सूर्या को, और अजय देवगन को अनसंग वॉरियर के लिए, ओके, अनसंग वॉरियर के लिए अजय देवगन को दिया गया था। मनोज मुंतासिर, इनको बेस्ट लिरिक्स के लिए हिंदी मूवी साइना के लिए सम्मानित किया गया था, ओके, बेस्ट Lyrics, okay, best lyrics के लिए हिंदी मूवी साइना क्लीन को सम्मानित किया गया था, ये सब इंपॉर्टेंट है। सच्चिदानंदन के आर, इनको बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड दिया गया। सच्चिदानंदन के आर को मलयालम फिल्म ए के अय्यप्पनम कोशियुम, ओके, ए के अय्यप्पनम कोशियुम, इसके लिए, इस मलयालम मूवी के लिए बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड दिया गया। क्लियर है भाइयों, simple. Okay, testimony of Anna, इसको best non feature film, best non feature film, okay, Soorarai Pottru win best feature film. तो best non feature film award testimony of Anna, best feature film Soorarai Pottru, best non feature film testimony of Anna. Okay, Suriya Ajay Devgn best actor award दिया गया था, जबकि अपर्णा बाला मुरली को बेस्ट एक्ट्रेस, ये भी नाम याद रखना, अपर्णा बाला मुरली, मेल के साथ साथ फीमेल भी याद रखनी है कि भाई बेस्ट एक्ट्रेस कौन सी रही थी, अपर्णा बाला मुरली, अपर्णा बाला मुरली। क्लियर है भाई? गणेश उधर भी तैयारी करते रहो, साथ के साथ इधर भी लगो, ठीक है। तीन बार किया, एक बार और देखो कहां पर कमी रह रही है, ठीक है। कमियों पे काम करके शायद हम लोग बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि शुरुआत यहाँ पर शून्य से करनी पड़ेगी, ठीक है। <clears throat> कोई भी चीज एक बार में नहीं मिलती, सफलता है शायद बहुत लोगों को बहुत बार मिल जाती है, और बहुत बार बहुत लोगों को मेरे दोस्त सफलता इतनी जल्दी नहीं मिलती, लेकिन जब सफलता मिलती तो शायद वो रुकते भी नहीं है, ठीक है। तो बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड गया था नंचम्मा, नंचम्मा, नंचम्मा को गया था ए के अय्यप्पम कोशियुम के लिए। तो ए के अय्यप्पम कोशियुम के लिए नंचम्मा को सर्वश्रेष्ठ प्लेबैक सिंगर का अवार्ड गया। राहुल देश पांडे को बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड गया था। ओके, अब जरा देख सकते हैं बेस्ट फीचर फिल्म में, बेस्ट फीचर फिल्म में सुररई पोटरू रहा है। ओके, बेस्ट डायरेक्टर में ये रीड कर सकते हो आप, best popular, best actor, best actress, supporting actor. Okay, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपके कवर करा दिए हैं। Indira Gandhi award for best debut film of director Mandela. Okay, best film on social issue funeral. Okay, best film on environment conservation preservation, ठीक है, तिलंडंडा। ओके, तिलडंडा। अब देखो यार, एग्जामिनर अगर कुछ भी पूछता है तो फिर तो यार मतलब ही नहीं, आप ये सारी चीजें नहीं कवर कर सकते यार। अगर कवर करने बैठेंगे तो ये फिर हमको ये लगेगा कि यार मतलब क्या है इसको करने का, ठीक है। थोड़ा तो यहाँ पर हम लोगों को रिस्क लेके चलना पड़ेगा। रिस्क का मतलब ये है कि कुछ चीजों को लेकर तो हमें गिव अप करना पड़ेगा। यार देखो इतना सारा कंटेंट पढ़ लिया, मेन मेन पॉइंट उनको पढ़ सकते हैं। अब ये नहीं कि एक बेस्ट म्यूजिक डायरेक्शन मतलब ही नहीं है। ओके, मतलब कोई अगर बहुत हाईलाइटेड रहा है तब तो इतना रिलेवेंट बनेगा, अदरवाइज मेरे दोस्त जितना मैं करा रहा हूं इतना मोर देन इनफ है, इसी पे काम कर लेना। ये वाला मेरे अकॉर्डिंग क्वेश्चन बनना चाहिए किसी न किसी एग्जाम में। मोस्ट फ्रेंडली स्टेट कौन सा आपका, मध्य प्रदेश है। क्लियर है भाइयों, डन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स पे आते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स जिसको कि हम लोग फ्रेंडली गेम्स के नाम से भी जानते हैं, किस नाम से? फ्रेंडली गेम्स के नाम से भी जानते हैं। हर चार साल में इसको आयोजित किया जाता है। पहली दफा 1930 में रहा था, ठीक है, 1942 और 1946 में वर्ल्ड वॉर टू के चलते मेरे दोस्त इसको आयोजित नहीं किया गया था, अदरवाइज हर चार साल में आयोजित किया जाता है। ऑस्ट्रेलिया ने कॉमनवेल्थ गेम्स को पांच दफा होस्ट किया है, 1938 में, बासठ में, बयासी में, 2006 में और 2018 में।
अब ये जो नेक्स्ट एडिशन है 2026 में कॉमनवेल्थ गेम्स का होस्ट करेगा। ओके, मतलब छठी दफा ऑस्ट्रेलिया होस्ट करने जा रहा है 2026 में। More than any other nation, किसी भी देश ने इतनी बार मेरे दोस्त होस्ट ही नहीं किया। टू सिटीज हैं जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स को एक से ज्यादा बार होस्ट किया है, उसमें ऑकलैंड है और एडिनबर्ग है। इनको जरूर याद रखना मेरे दोस्त, कौन कौन से हैं? ऑकलैंड है और एडिनबर्ग है। ओके डन। मेरे भाई एक बार यार सेशन को शेयर कर दीजिए, इतने कम बच्चे चल रहे हैं, ठीक है, किस चीज की दिक्कत है, एक बार फटाफट फटाफट यार सेशन को शेयर कर दो यार, ठीक है, जल्दी से यार। क्लियर है इतना? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको स्किप कर देते हैं लोग कि वो दो शहर कौन से जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स को एक से ज्यादा बार होस्ट किया है। तो ऑकलैंड ने 1950 में किया था, 1990 में, एडिनबर्ग 1970 में किया था, 1986 में। कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें, इस साल की बात करें कॉमनवेल्थ गेम्स, ये आपके इंग्लैंड के बर्मिंघम में रहे थे। कहां पर? इंग्लैंड के बर्मिंघम में। और ये जो एडिशन रहा था, ये कौन सा एडिशन था मेरे दोस्त? 22वां संस्करण रहा था, ठीक है, 22वां संस्करण रहा था। एक्स एक्स ट्वेल्व मतलब 22वां संस्करण हो गया। Games largest ever held, 72 participating nation थे, 72 देशों ने पार्टिसिपेट किया था। 1.2 मिलियन यहाँ टिकट सेल की गई थी। पहला major international multi sports event है, एन इंटीग्रेटेड इवेंट है जिसमें कि पैरा एथलीट भी पार्टिसिपेट करते हैं। ओके, पैरा नॉन पैरा गेम्स दोनों साथ में होते हैं। अदरवाइज ओलंपिक में देखना, ओलंपिक फिर पैरा ओलंपिक अलग होते हैं, इसमें सब चीजें कंबाइंड रहती हैं। First game to host more women gold medal than men. In addition, it was the first games to host more women gold medal in men and than men. मतलब महिलाओं, पुरुषों से ज्यादा महिलाएं यहाँ गोल्ड मेडलिस्ट रही। बहुत बढ़िया। First game to host more women gold medal than men, interesting है। ओके, इसके अलावा ये पुरुषों की तुलना में अधिक महिलाओं के स्वर्ण पदक की मेजबानी करने वाला पहला गेम था। कॉमनवेल्थ गेम्स मोटो यहाँ पर लिखा नहीं अगेन यार, इसका मोटो हम लोग बाद में बता देंगे। मैस्कॉट इसका पेरी रहा था, बुल। ओके, नेशन इसमें 72 देश रहे थे। एथलीट्स की बात करें 5054 एथलीट रहे। इवेंट 280 रहे थे 20 स्पोर्ट्स में। 2018 का कॉमनवेल्थ गेम्स का वेन्यू था ऑस्ट्रेलिया का गोल्ड कोस्ट। ओके, ऑस्ट्रेलिया का गोल्ड कोस्ट। इस डिजाइन को जो ये ये मैस्कॉट आप लोग देख रहे हैं मेरे दोस्त, मैस्कॉट ये जो पेरी आप देख रहे थे, पेरी द बुल, मेरे दोस्त, इसको डिजाइन किया था एमा लू ने। एमा लू 10 साल की एक बच्ची है जिसने नेशनल कंपटीशन जीता 2020 में। ओके, इसके द्वारा इसे डिजाइन किया गया था। बाकी अगर हम लोग मेडलिस्ट की बात कर लेते हैं, टोटल इस लिस्ट में कौन कौन किस नंबर पे रहा, तो पहले नंबर पे ऑस्ट्रेलिया रहा था मेरे दोस्त। ओके, मेडल टैली में पहले नंबर पे ऑस्ट्रेलिया रहा, फिर दूसरे पे इंग्लैंड था, तीसरे पे कनाडा था, चौथे पे इंडिया, पांचवे पे न्यूजीलैंड रहा था। ओके, टॉप 5 कंट्रीज देख लीजिए। भारत चौथे नंबर पे रहा था 61 मेडल के साथ। भारत ने कुल मिलाकर 61 मेडल जीते थे, 22 गोल्ड थे, 16 सिल्वर थे और 23 ब्रॉन्ज थे। ओके, 22 23 के बीच में 16। ओके, 22 गोल्ड थे, 16 यहाँ पर सिल्वर थे और 23 भारत के द्वारा ब्रॉन्ज मेडल यहाँ पर जीते गए थे। कुल मिलाकर 61 मेडल भारत ने जीते। ऑस्ट्रेलिया 67 के साथ मेरे दोस्त गोल्ड के साथ पहले नंबर पे बना था, 178 मेडल लेके। ठीक है, पांचवें नंबर पे यहाँ पर न्यूजीलैंड रहा था। टॉप 5 याद रखना।
पहला ऑस्ट्रेलिया, दूसरा इंग्लैंड, तीसरा कनाडा, चौथा न्यूजीलैंड, पांचवें पे मतलब सॉरी चौथे नंबर पे इंडिया रहा था, पांचवें पे यहाँ पर न्यूजीलैंड रहा था। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा इंडिया, पांचवें पे न्यूजीलैंड रहा था। दो हज़ार बाईस का कॉमनवेल्थ गेम्स ये यूके के बर्मिंघम में रहा था, मैस्कॉट पेरी रहा। दो हज़ार छब्बीस का कॉमनवेल्थ गेम ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में रहेगा। कहां पर? ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में रहेगा। दो हज़ार तेईस का कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स जो है सेवेंथ एडिशन रहेगा, ये पोर्ट ऑफ स्पेन में रहेगा, Trinidad and Tobago, Trinidad and Tobago, okay, Trinidad and Tobago. Opening ceremony Manpreet Singh ने की थी, फील्ड हॉकी, ओके, हॉकी से संबंधित है। पीवी सिंधु ये आपके बैडमिंटन से संबंधित है मेरे दोस्त, ये फ्लैग बीरर थे ओपनिंग सेरेमनी पे। जबकि क्लोजिंग सेरेमनी पे निखत जरीन ये बॉक्सिंग से संबंधित है, ये मेरे दोस्त फ्लैग बीरर थी। शरद कमल ये मेरे दोस्त टेबल टेनिस से संबंधित है, ओके, शरद कमल ये टेबल टेनिस से संबंधित है, शरद कमल मेरे दोस्त, इन्होंने यहाँ पर क्लोजिंग सेरेमनी पे ये फ्लैग बियरर रहे थे, ठीक है भाइयों, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ तो मैंने एक चीज मेंशन नहीं करी है किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप लोग ये भी याद रखना ये किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है। टेबल टेनिस, इनके खेल के आगे लिख लीजिएगा table tennis, okay, table tennis से संबंधित है ये। क्लोजिंग सेरेमनी पे फ्लैग बियरर रहे थे। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने एक नया इनिशिएटिव लॉन्च किया था, क्रिएट फॉर इंडिया कैंपेन शुरू किया था इंडियन टीम को मेरे दोस्त मोटिवेट करने के लिए, इंडिया टीम का उत्साह बढ़ाने के लिए create for India campaign, okay. India के संकेत सागर थे, इन्होंने इतिहास रचा था, फर्स्ट एथलीट थे जिन्होंने भारत के लिए मेडल जीता था कॉमनवेल्थ गेम्स में, ओके। और ये कॉमनवेल्थ गेम्स में जो एथलीट थे जिन्होंने मेडल जीता था मेरे दोस्त, इनका नाम है Sanket Sagar, Sanket Sagar, fine. Sanket Sagar is from Maharashtra. Weight lifting में भारत के लिए पहला मेडल आया था। पहला गोल्ड मेडल जो आया था इंडिया के लिए वो मीराबाई चानू ने जीता था। मीराबाई चानू ने 49 केजी कैटेगरी में भारत के लिए कॉमनवेल्थ गेम्स में मेरे दोस्त मेडल जीता था। क्लियर है भाइयों, कॉमनवेल्थ गेम्स में वेट लिफ्टिंग में ये आया था आपका, ठीक है, डन। ये सारे पॉइंट आप पढ़ सकते हैं यहाँ पर। बाकी मैं इस लिस्ट इस, इसको ना एक एक पॉइंट को ये तो आप लोग रीड करेंगे, जो इसमें से हाईलाइटेड पॉइंट है उसमें एक ये नाम भी रहा था कि सौरभ घोषाल हैं, इन्होंने भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ठीक है, स्क्वैश में, स्क्वैश मैन सिंगल में, स्क्वैश मैन सिंगल में भारत के लिए पहला मेडल रहा था कॉमनवेल्थ गेम्स में। ये किसके द्वारा जीता गया था? सौरभ घोषाल के द्वारा, ठीक है, सौरभ घोषाल के द्वारा। एक नया मोनी साइकिया, पिंकी लवली चौबे और रूपा रानी, इन्होंने भारत के लिए साउथ अफ्रीका को हराकर इतिहास रच दिया था women four lawn bowl event में, okay, four lawn bowl final में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता था। किसको हराकर? तो दोस्त ये साउथ अफ्रीका को हराकर, साउथ अफ्रीका को हराकर ये जीता था। इसके अलावा इंडियन टेबल टेनिस टीम ने भी गोल्ड मेडल जीता था, लेकिन वो सिंगापुर को हराकर। तो ये देखो टेबल जितने भी टीम इवेंट है उनको आप लोग इंडिविजुअल कैसे पढ़ोगे, मतलब कैसे पढ़ोगे, पर्सन वाइज नहीं पढ़ सकते ना। वहां पर आपको दिमाग लगाना है कि इन्होंने किनको हराया और मतलब इंडिया ने कौन सा मेडल जीता। गोल्ड मेडल जीता था इंडिया की टेबल टेनिस टीम ने और वो सिंगापुर को हराकर। फोर जो लॉन बाउल टीम है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था साउथ अफ्रीका को हराकर। इसमें नया मोनी साइकिया, पिंकी लवली चौबे और रूपा रानी रही थी, ठीक है भाई।
सौरभ घोषाल ने भारत के लिए फर्स्ट एवर स्क्वैश मेडल जीता सिंगल्स में। इसके अलावा ये भाई है, इनका नाम है तेजस्विन शंकर, इन्होंने इंडिया का फर्स्ट एवर मेडल जीता था हाई जंप में। हाई जंप में इंडिया का फर्स्ट एवर मेडल रहा था, फर्स्ट एवर मेडल रहा था इनका हाई जंप में, तेजस्विन शंकर के द्वारा ये भारत के लिए मेडल जीता गया था और ये आपका ब्रॉन्ज मेडल रहा था मेंस हाई जंप फाइनल में। क्लियर है, विद 2.22 मीटर, विद 2.22 मीटर, इसको याद रखेंगे। क्लियर है भाई, डन। मैं उनको पिक कर रहा हूं जो हाईलाइटेड रहे हैं, जो ज्यादा हाईलाइटेड रहे। बाकी तो ये सारी लिस्ट है, आप लोग इसको रीड करोगे दोस्त, किस किस को कौन कौन सा मेडल यहाँ पर दिया गया है, क्योंकि इसको रीड करने पर मात्र से काम होने वाला नहीं है, इसको लेकर तसल्ली से बैठना पड़ेगा और इसको याद करना पड़ेगा। ठीक है, इंडियन बैडमिंटन टीम, ये हाईलाइटेड पॉइंट रहता है, इंडियन बैडमिंटन टीम ने सिल्वर मेडल जीता था मेरे दोस्त। ओके, इंडियन बैडमिंटन टीम है, इसको एक तीन से डिफीट मिली थी अगेंस्ट मलेशिया, इसके साथ इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। क्लियर है, अब जरा देखना मेरे दोस्त, इस लिस्ट को समझने की कोशिश करना। ये वाला पहला पॉइंट देखो, इंडिया ने टोटल 61 मेडल जीते, बिल्कुल लास्ट में आओ बॉटम में, टोटल इंडिया ने मेडल कितने जीते, 61। 61 में 22 गोल्ड मेडल है, 16 सिल्वर है और 23 ब्रॉन्ज मेडल रहे हैं। इंडिया को क्रिकेट में जो मेडल मिला था वो सिल्वर मेडल मिला था, क्रिकेट में वीमेन्स टीम हारी थी मेरे दोस्त, सिल्वर मेडल मिला था। हॉकी में भारत को सिल्वर, एक सिल्वर मेडल मिला था और एक मेरे दोस्त ब्रॉन्ज मेडल मिला था। ठीक है, ये चीजों को समझना। तो ये टीम इवेंट है जो आपको पढ़ने, अब किस टीम से हारे किस टीम से जीते, इन पॉइंट पे दिमाग लगाना है। इंडिया की जो पैरा टेबल टेनिस टीम है, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। भारत को सबसे ज्यादा मेडल मिले थे रेसलिंग में। ओके, रेसलिंग में सबसे ज्यादा भारत को मेडल मिले हैं छह, समझना मेरी बात को, छह गोल्ड मेडल, सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल भारत को रेसलिंग में मिले हैं। और अगर बात करें ओवरऑल सबसे ज्यादा मेडल किसमें मिले, तो वो भी मेरे दोस्त रेसलिंग में मिले हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अगर सबसे ज्यादा अगर मेडल भारत को किसी में मिले हैं तो वो रेसलिंग में मिले हैं। ठीक है, 12 मेडल, और रेसलिंग में ही भारत को सबसे ज्यादा मेरे दोस्त गोल्ड मेडल मिले हैं। क्लियर है। सबसे ज्यादा ब्रॉन्ज मेडल भारत को किसमें मिले, ब्रॉन्ज मेडल सबसे ज्यादा किसको मिले, किसमें मिले मेरे दोस्त, रेसलिंग में। तो ये तीन चीजें तो एक ही लाइन में खत्म हो गई। सबसे ज्यादा मेडल किस कैटेगरी में मिले हैं तो वो रेसलिंग है, सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल किस कैटेगरी में मिले हैं तो वो रेसलिंग है, सबसे ज्यादा ब्रॉन्ज मेडल किस कैटेगरी में मिले हैं, किस स्पोर्ट्स में मिले हैं, तो मेरे भाई वो रेसलिंग है। ओके, नॉट कैटेगरी, स्पोर्ट्स। सबसे ज्यादा सिल्वर मेडल किस कैटेगरी में मिले हैं तो वो मेरे दोस्त ये किस स्पोर्ट्स में, एथलेटिक्स को, एथलेटिक्स को सबसे ज्यादा सिल्वर मेडल मिले। ये वो पॉइंट है जिनको हम लोग नजर नहीं डालते हैं, अक्सर भूल जाते हैं। अरे यार इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है, क्या टोटल मेडल में सबसे ज्यादा मेडल, टोटल मेडल किस स्पोर्ट्स में मिले, रेसलिंग में। सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल किसमें मिले, रेसलिंग में। सबसे ज्यादा सिल्वर मेडल किसमें मिले, एथलेट एथलेटिक्स को मिले हैं। ओके, और सबसे ज्यादा ब्रॉन्ज मेडल किसको मिले, तो मेरे दोस्त ये रेसलर्स को मिले हैं। तो ये वाले पॉइंट भी आपको याद रख के चलने हैं। क्लियर है भाई, आई होप यार डन होगा। अगर हम लोग बात करें रेसलिंग के बाद सबसे ज्यादा मेडल गए थे वेट लिफ्टिंग में। वेट लिफ्टिंग में ये पूरी मैंने यहां पर लिस्ट दे दिया आपको कि किस किस कैटेगरी में किस किस व्यक्ति को किस किस श्रेणी में मेडल मिला है, इसको आप लोग कवर करेंगे। बात समझ में आ रही है दोस्त?
इसको आप लोगों को कवर करेंगे, ये आपको रीड करना है, पढ़ना है, ठीक है। कौन कौन गोल्ड मेडलिस्ट रहे, इसकी कोई ट्रिक नहीं, ट्रिक व्रिक के चक्कर में रहोगे सब भूल जाओगे। जो हाईलाइटेड रहे उन पर्सन को तो हमें पकड़ के चलना है। उनके अलावा जो सबसे पहला पेज मैंने आपको बताया, mascot, opening ceremony, closing ceremony, ये भी आपको लेके चलना। पहला मेडल किसने जीता, पहला मेरे दोस्त गोल्ड मेडल किसने जीता, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। बाकी इसके अलावा मेरी बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, please warrior pro batch join करके वीकली एमसीक्यू कंप्लीट करना स्टार्ट कर दो। हर एक वीक के मेरे दोस्त आपको 400 400 400 एमसीक्यू मैं दे रहा हूं। अभी मैं जुलाई और अगस्त कंप्लीट करा चुका हूं, पहले जुलाई और अगस्त डन कर लीजिए, उसके बाद सितंबर और अक्टूबर मेरे भाई कंप्लीट करिएगा। मैं बस इतना चाहता हूं कि चौदह नवंबर को, चौदह नवंबर को जब मैं आपके लिए बैच स्टार्ट करूंगा, कैप्सूल बैच, तब आपके पास मेरे दोस्त ये सब आपका कंप्लीट पहले से होना चाहिए। ओके, मैं आपको बता देता हूं, वेबसाइट पे ले चलता हूं कैसे आप इस बैच में ज्वाइन कर सकते हैं, या इवन हमारे कैप्सूल बैच में भी कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। आपको करना क्या है, Adda247 वेबसाइट पे जाना है। ओके, आप Adda247 वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको ये इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगी। ओके, आप वेबसाइट पे गए, वेबसाइट पे जाने के बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर IBPS PO बैच में जाएंगे। ओके, या फिर आप लोग मेरे दोस्त लाइव क्लास में जाएंगे। चलिए लाइव क्लास में चलते हैं पहले। अब लाइव क्लास में आप लोग गए, आपके लिए वॉरियर प्रो बैच मिल गया। इस वॉरियर प्रो बैच में देखो, अरे भाई आज तो बहुत बढ़िया है भैया, आपके पास 24 महीने वैलिडिटी लगी हुई है। देखो यहाँ तो मुझे लग रहा है या तो कोई बग आ गया है, 24 महीने वैलिडिटी दिख रही है, एज सुन एज पॉसिबल जाके एनरोल करा लो, ठीक है। <laughs> 24 महीने अभी हटी नहीं है validity. Y one six eight code लगाएंगे तो मेरे दोस्त ये बैच आपको पड़ेगा पंद्रह सौ चौसठ रुपए का, ठीक है। कितने का? पंद्रह सौ चौसठ का यहां से। लेकिन यही बैच अगर आप लोग एप्लीकेशन से लेते हो, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, यही बैच अगर आप एप्लीकेशन से लेते हो तो ये चौदह सौ छियानवे रुपए का पड़ेगा। इस बैच के फायदे क्या है? वन फोर नाइन सिक्स के कोड लगाना आपको इसमें वाई वन सिक्स एट, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इसके फायदे देखिए। सबसे पहले आपको इसमें Financial Awareness की क्लासेस मिल रही हैं, Current Affairs की क्लासेस मिल रही हैं, Static GK की क्लासेस मिल रही हैं। मेरे दोस्त इसमें आपको पांच बैचेस दिए जा रहे हैं। इवन कैप्सूल बैच भी इसी ही का पार्ट है मेरे दोस्त, कैप्सूल बैच भी आप लोग लेंगे। चौबीस महीने वैलिडिटी दिखा रहा है, जाकर आप एनरोल करा सकते हैं यहाँ पर। ओके, वाई वन सिक्स एट कोड लगाकर, वाई वन सिक्स एट कोड लगाकर। क्लियर है भाइयों? अब एक बात समझना सर, क्या हम लोग अगर कैप्सूल बैच अलग से ले अलग से ले सकते हो, बट कैप्सूल बैच इसमें भी है। कैप्सूल बैच अभी IBPS PO के लिए मिल रहा है, कल को आपको एसबीआई क्लर्क और एसबीआई पीओ के लिए भी अलग से कैप्सूल बैच आएगा, वो भी इसका पार्ट रहेगा। वीकली एमसीक्यू आपको मेरे दोस्त वीडियो कोर्सेस में मिलेंगे। यहाँ पर वीडियो कोर्सेज में आपको वीकली एमसीक्यू मिलेंगे। जैसे आप हर एक महीने में जाएंगे तो यहाँ पर आपको जैसे अगस्त महीने में जाते हो तो अगस्त महीने में आपको चार क्लासेस दिख जाएंगी, ठीक है। हम इन क्लासेस को देख सकते हो वीडियो कोर्सेज में। इसी तरीके से मेरे दोस्त आपको सितंबर महीने में एक क्लास दिख जाएगी, इस क्लास को आप देख सकते हो। अक्टूबर महीने की बात कर ले तो मेरी तरफ से दो जा चुकी हैं, देखें अक्टूबर महीने में चल के कि अभी अपलोड हुई है कि नहीं हुई। अभी शायद एक भी क्लास अपलोड नहीं हुई है मेरे दोस्त, इसमें बाकी क्लासेस प्रोसेस में लगी हैं, ये अपलोड हो जाएंगी। तो यहाँ पर आपको मेरे दोस्त क्लासेस मिलते रहेंगे सारे बैचेस। इसी तरीके से आपको वॉरियर 5.0 यहाँ पर मिलेगा, कैप्सूल बैच अभी पहले का भी ऐड है मेरे दोस्त, इसमें आपको मिलेगा। इवन जो हमारा कैप्सूल बैच नया आ रहा है मेरे दोस्त, वो भी आपको इसका पार्ट बनेगा। तो ये सब कुछ किसका पार्ट है, इस वॉरियर प्रो बैच का पार्ट रहने वाला है। बस आपको वन फोर नाइन सिक्स पे करना है, वाई वन सिक्स एट कोड लगाना है, जाके एनरोल करा लीजिए।
अब चलते हैं हम लोग कैप्सूल बैच पे। कैप्सूल बैच में हम लोग आपके लिए जो कवर करने जा रहे हैं, कैप्सूल बैच इधर से ओपन कर लेते हैं, व्यू ऑल कर लेते हैं। ये रहा मेरे दोस्त आपका कैप्सूल बैच, ये आपका कैप्सूल बैच है। इसमें आप लोगों के लिए जून से लेकर अभी नवंबर तक के Current Affairs कवर कराए जा रहे हैं। ओके, चौदह नवंबर से बैच स्टार्ट होगा। दोपहर इसकी टाइमिंग हम लोग चेंज करेंगे क्योंकि अभी हम लोग Financial Awareness की इसकी क्लास टाइमिंग हम लोग मॉर्निंग में कर लेंगे, ठीक है। यहाँ एक चीज देखो, इसकी वैलिडिटी छह महीने की है, ठीक है। इसके बाद ये कोई यूज का नहीं है क्योंकि छह महीने के Current Affairs हमारे काम के होते हैं। अब अगर आप वॉरियर लोगे तो ऐसे कैप्सूल बैचेस आपको मेरे हर एक छह महीने पे मेरे दोस्त आपको मिलते रहा करेंगे, क्योंकि एग्जाम लगे ही रहते हैं। अब यहाँ पर भी आपको वाई वन सिक्स एट कोड लगाना है। मेरा तो सजेशन, अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते आप कैप्सूल बैच के साथ जाइए। आप चाहते कि नहीं सर हमें तो भाई वॉरियर प्रो ही लेना है, हम आने वाले टाइम में और क्लासेस भी करेंगे वहां से Financial Awareness की, करंट अफेयर की, स्टैटिक जीके की, एमसीक्यू की, तो फिर उसके लिए हमारे लिए वॉरियर प्रो ही सही रहेगा। इसके प्राइस नौ सौ उन्नीस दिखा रहा है, बट अगर आप एप्लीकेशन से लेंगे तो ये।